Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं Aman thakur. तो आज की वीडियो में हम करने वाले हैं IC 38 new syllabus question series 2024 and 25 के पार्ट 5 को। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। हमारा पहला क्वेश्चन है एन्युटी बिलोंग्स टू। अब इस क्वेश्चन में शब्द आया है एन्युटी। ये शब्द जनरली पेंशन प्लान्स में यूज़ किया जाता है और हिंदी में इसे कहा जाता है वार्षिकी। देखिए, एन्युटी को या वार्षिकी को समझने के लिए आप ऐसा समझ सकते हैं कि ये एक फिक्स्ड राशि है जो आपको हर साल पूरा जीवन काल में मिलती रहती है। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं। पहली ऑप्शन है one where annuity amount is fixed. तो इस ऑप्शन का मतलब है कि एन्युटी बिलोंग करती है ऐसी सिचुएशन में जहां पर एन्युटी का जो अमाउंट है वो फिक्स्ड होगा, यानी कि एक गारंटेड प्लान है। नेक्स्ट ऑप्शन कह रही है one where the annuity amount is variable. तो ऐसी ऑप्शन जहां पर एन्युटी का अमाउंट वेरी करता रहता है या चेंजेबल है, और ये जनरली है ऐसे प्लान्स में जहां पर जो एन्युटी है वो इन्वेस्टमेंट परफॉर्मेंस पर डिपेंड करती है। और नेक्स्ट ऑप्शन कह रही है both A and B are correct, और लास्ट ऑप्शन कह रही है नन ऑफ अबव। तो देखिए क्वेश्चन में क्योंकि पूछा गया है एन्युटी बिलोंग्स टू, तो जो ऑप्शन ए है और बी है एन्युटी इन दोनों ही ऑप्शन से बिलोंग करती है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन सी आएगा, that is both A and B are correct. तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है which one of the following statement is correct. आपको बताना है कि नीचे दी गई स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है या फिर सही है। तो चलिए स्टेटमेंट्स देखते हैं। पहली स्टेटमेंट में पूछा गया है annuity would stop strictly with the death of annuitant. इसका मतलब है कि जब एन्युटेंट की डेथ हो जाएगी, यानी कि जिसको पेंशन मिल रही है उसकी डेथ हो जाएगी, तो जो एन्युटी है वो ख़त्म हो जाती है या स्ट्रिक्टली रुक जाती है। और दूसरी ऑप्शन में कहा गया है annuity could be paid to surviving spouse in case of joint life annuity. तो इस ऑप्शन में पूछा गया है कि अगर जॉइंट लाइफ एन्युटी का प्लान है तो जो पेंशन ले रहा था व्यक्ति उसकी डेथ हो जाती है, तो उसके बाद जो उसका जीवन साथी है और वो सर्वाइव कर रहा है, जीवित है, तो वो पेंशन उसे मिल जाएगी या एन्युटी उसे मिल जाएगी। सी ऑप्शन कह रही है both A and B are correct, और डी कह रही है नन ऑफ अबव। तो देखिए इन चारों ऑप्शंस में से बी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल राइट ऑप्शन है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी होगा।
Now next question is, in a joint family annuity what would happen to annuity payment if the spouse is to predecease the annuitant? अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि अगर जॉइंट लाइफ एन्युटी प्लान लिया गया है और जिस व्यक्ति को पेंशन मिलती है उसके जीवन साथी की मृत्यु उससे पहले हो जाती है, तब एन्युटी पेमेंट का क्या होगा एन्युट-, एन्युटेंट की डेथ के बाद। तो देखिए ऐसे केस में एन्युटी जो है मेन जिसको पेंशन मिल रही थी, एन्युटी मिल रही थी, उसकी डेथ के बाद, क्योंकि उसका जीवन साथी की तो पहले ही डेथ हो चुकी है, तो उस व्यक्ति की डेथ होने के बाद जो एन्युटी है वो रुक जाएगी, सीज हो जाएगी। तो देखिए ऑप्शंस, पहली ऑप्शन कह रही है एन्युटी वुड कंटिन्यू और नेक्स्ट कह रही है एन्युटी वुड सीज। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी आएगा, क्योंकि इस केस में एन्युटी सीज हो जाएगी, रुक जाएगी, बंद हो जाएगी। Now next question is, what are the types of annuities. आपको बताना है कि एन्युटीज की अलग-अलग टाइप्स क्या होती हैं। So the options are immediate annuity, deferred annuity, both are correct and D option कह रही है नोटा। तो एन्युटी जो है ये दो तरह की होती है, ऑलवेज रिमेंबर, एक होती है इमीडिएट और एक होती है डेफर्ड। इमीडिएट एन्युटी का मतलब होता है कि ऐसी एन्युटी जो प्लान लेने के साथ ही शुरू हो जाती है, और डेफर्ड एन्युटी का मतलब होता है जो पहले हम उसका प्रीमियम पेमेंट करते हैं कुछ सालों तक और वो कुछ समय के बाद शुरू होती है, तो उसे हम डेफर्ड एन्युटी कहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर आएगा वो ऑप्शन सी आएगा, that is both A and B are correct. Now the next question is, under immediate annuity the premium has to be paid. आपको बताना है कि जो इमीडिएट एन्युटी रहती है उसमें जो प्रीमियम दिया जाता है वो किस तरह दिया जाता है। चलिए ऑप्शंस में देखते हैं। ऑप्शन ए कह रही है इन रेगुलर इंस्टॉलमेंट्स, बी कह रही है इन लमसम और सी में है बोथ करेक्ट और डी कहती है बोथ रॉन्ग। तो देखिए जो इमीडिएट एन्युटी रहती है इसमें जो प्रीमियम है वो एक साथ इकट्ठा लमसम अमाउंट दे दिया जाता है और वो देने के बाद जो एन्युटी है वो स्टार्ट हो जाती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B, that is in lump sum. Now next question कह रहा है under deferred annuity the premium has to be paid. आपको बताना है कि जो डेफर्ड एन्युटी रहती है उसमें प्रीमियम किस प्रकार दिया जाता है। तो ऑप्शंस हैं in regular instalments, in lump sum, both are correct and both are wrong. तो देखिए डेफर्ड एन्युटी जो प्लान रहता है उसमें प्रीमियम दोनों ही ऑप्शंस में भरा जा सकता है।
रेगुलर इंस्टॉलमेंट्स में भी और लमसम अब अगर आपको इकट्ठा पैसा देना है तब भी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option C, that is both A and B are correct. तो चलिए अब अगला क्वेश्चन है, under deferred annuity the time period between its purchase and start of annuity payment is called dash. इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि डेफर्ड एन्युटी प्लान में जब हम प्लान खरीदते हैं और जो एन्युटी शुरू होती है तो उस दौरान का जो टाइम पीरियड रहता है उसे क्या कहते हैं। तो देखिए डेफर्ड एन्युटी प्लान में इस टाइम पीरियड को कहा जाता है डेफरमेंट पीरियड। तो आपको ढूंढना है फटाफट से कौन सी ऑप्शन राइट है। बिल्कुल सही, यह है ऑप्शन डी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D, deferment period. Now next question is, what are the two distinct phases of deferred annuity. आपको बताना है कि डेफर्ड एन्युटी प्लान्स में जो दो अलग-अलग फेजेस रहते हैं वो क्या होते हैं। तो देखिए डेफर्ड एन्युटी प्लान में दो फेजेस होते हैं, accumulation and pay out phases. बिल्कुल सिंपल सा, अ, इसके पीछे रीज़न है। देखिए क्या होगा, पहले पैसा होगा इकट्ठा और उसके बाद जो है जब पैसा इकट्ठा हो जाएगा उसके बाद पे आउट फेज यानी कि पेंशन मिलने वाला या एन्युटी मिलने वाला फेज शुरू हो जाएगा। तो अक्यूमुलेशन का मतलब है पैसा इकट्ठा होना एंड पे आउट फेज का मतलब है पेंशन या फिर एन्युटी जो है वो शुरू हो जाती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C, that is accumulation and pay out phases. Now next question is, which type of annuity will have two distinct phases. तो देखिए अभी हमने जो क्वेश्चन किया इसी से रिलेट कर रहा था। तो ऐसी एन्युटी जिसमें दो फेजेस होते हैं उसे हम कहते हैं डेफर्ड एन्युटी। तो इसका राइट आंसर है option B. Next question is, which one of the following statement is correct. नीचे दी गई स्टेटमेंट्स में से आपको सही स्टेटमेंट चुननी है। तो चलिए ऑप्शंस पढ़ते हैं। Every annuity is a pension. Next option है every pension is an annuity. तो देखिए पहली ऑप्शन कहती है कि हर एक एन्युटी पेंशन होती है। तो देखिए ये तो सही नहीं है क्योंकि हर एन्युटी को पेंशन नहीं कहा जा सकता। और ऑप्शन बी कहती है every pension is an annuity. ये बिल्कुल राइट ऑप्शन है क्योंकि जो हर एक पेंशन है वो एन्युटी के फॉर्म में हमें मिलेगी, एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन के बाद हमें मिलेगी। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी आएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which is dilemma of an old age person. एक ओल्ड एज पर्सन की सबसे बड़ी दुविधा क्या रहती है वो इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं। How much old age pension is to be provided.
ये ऑप्शन कह रही है कि ओल्ड एज में कितनी पेंशन जो है वो मिलेगी। ऑप्शन बी कहती है where to invest the fund, कहाँ पर पैसा इन्वेस्ट किया जाए। ऑप्शन सी कह रही है बोथ आर करेक्ट और डी कहती है बोथ आर रॉन्ग। तो देखिए इनमें ए और बी दोनों ही बातें सही हैं अगर हम एक ओल्ड एज पर्सन के नज़र से देखें तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option C, that is A and B both are correct. तो चलिए अगला क्वेश्चन है, which is not a pension related contingency. आपको बताना है कि जो नीचे दी गई ऑप्शंस हैं इनमें से कौन सी ऐसी ऑप्शन है जो पेंशन से रिलेट करती हुई कॉन्टिजेंसी या फिर इमरजेंसी में नहीं आएगी। तो ऑप्शंस हैं health, longevity, inflation, investment risk. तो देखिए जो पेंशन से रिलेट नहीं कर रही है ऑप्शन वो है हेल्थ। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। अब अगला क्वेश्चन है जी, which is the reason for increase in health insurance in India. आपको बताना है कि इंडिया में हेल्थ इंश्योरेंस जो है वो आजकल बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, लोगों का रुझान इसकी तरफ ज़्यादा हो रहा है। तो क्या कारण है कि लोग हेल्थ इंश्योरेंस की ओर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं? तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं। हेल्थ कॉन्शियसनेस यानी कि लोग हेल्थ की ओर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। नेक्स्ट है इंक्रीज्ड लॉन्गेविटी यानी कि बहुत ज़्यादा लोग लंबा जीवन जी रहे हैं। इंक्रीज इन इनकम, इनकम बढ़ गई है लोगों की। और ऑप्शन डी कह रही है ऑल। तो ये तीनों ही ऑप्शंस जो हैं ये बिल्कुल सही हैं। इन सभी तीनों रीजंस की वजह से ही हेल्थ इंश्योरेंस का बिजनेस इंडिया में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। तो इसकी जो राइट ऑप्शन आएगी वो ऑप्शन डी आएगी। तो चलिए अगला क्वेश्चन है, what is a stand alone health insurance company. आपको बताना है कि एक stand alone health insurance company क्या होती है। तो देखिए stand alone health insurance company ऐसी कंपनी होती है जो कि सिर्फ हेल्थ के प्रोडक्ट्स ही सेल करती है। ऐसी कंपनी को stand alone health insurance company कहा जाता है। तो ढूंढिए फटाफट से, राइट ऑप्शन है इसका बिल्कुल सही, सी ऑप्शन बिल्कुल राइट ऑप्शन है। और सी ऑप्शन में बताया गया है a general insurance company which sells only health products. तो देखिए एक stand alone health insurance company एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी होती है जो सिर्फ हेल्थ के प्रोडक्ट ही सेल करती है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which is not a recent phenomena in health insurance industry segment. आपको बताना है कि हेल्थ इंश्योरेंस इंडस्ट्री में कौन सा ऐसा फिनोमेना है जो नीचे दी गई ऑप्शंस हैं उनमें से वो मैच नहीं कर रहा है।
तो चलिए ऑप्शंस को पढ़ते हैं। Hospital chains are allowed by IRDAI to enter health insurance business. तो देखिए ये तो बिल्कुल सही फिनोमेना है, ये रॉन्ग में नहीं आएगा। नेक्स्ट है tremendous growth of health insurance business is tapped by stand alone companies. बहुत ज़्यादा हेल्थ इंश्योरेंस का बिजनेस है और वो स्टैंड अलोन कंपनीज कवर कर रही हैं, ये भी बिल्कुल सही है। ऑप्शन सी कह रही है stand alone companies are specifically barred from covering the rural masses. इस ऑप्शन का मतलब है कि जो स्टैंड अलोन कंपनीज हैं उनको रूरल एरियाज को कवर करने से मनाही है। तो देखिए ये जो बात है वो बिल्कुल भी सही नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा वो ऑप्शन सी आ जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन कहता है which item of expense is not covered under a typical health insurance cover. आपको बताना है कि अगर हम हेल्थ इंश्योरेंस कवर की बात करते हैं तो कौन सी ऐसी आइटम है जिसका खर्चा हेल्थ इंश्योरेंस कवर नहीं करती है। तो ऑप्शंस देखते हैं इसकी क्या है। इसमें है थिएटर चार्जेस यानी कि ऑपरेशन थिएटर के चार्जेस, फिर है blood donation charges, then bed charges और टेस्ट रिपोर्ट्स। तो देखिए इसमें ऑप्शन बी आएगा, यानी कि जो ब्लड डोनेशन चार्जेस हैं वो हेल्थ इंश्योरेंस कवर में इंक्लूड नहीं होते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन है which is correct. आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शंस दी गई हैं और आपने ढूंढना है कि कौन सी ऑप्शन जो है वो सही है, करेक्ट है। पहली ऑप्शन है health insurance companies do not normally provide out patient treatment expenses. इस ऑप्शन में कहा गया है कि हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज जो हैं वो जनरली आउट पेशेंट ट्रीटमेंट के खर्चे को कवर नहीं करती हैं। आउट पेशेंट ट्रीटमेंट का मतलब है कि अगर कोई बीमार हो जाता है और हम जाते हैं अपना चेकअप वगैरह करवाते हैं, मतलब एडमिट नहीं हो रहे हैं हॉस्पिटल में तो और सेम डे में वापस आ जाते हैं, तो उस ट्रीटमेंट को हम आउट पेशेंट ट्रीटमेंट कहते हैं। तो इस ऑप्शन का मतलब है पहली ऑप्शन का कि हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज जो हैं वो आउट पेशेंट ट्रीटमेंट एक्सपेंसेस को जनरली कवर नहीं करती हैं। सेकेंड ऑप्शन है some health insurance companies do provide out patient treatment expenses, कि कुछ हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज ऐसी हैं जो कि आउट पेशेंट ट्रीटमेंट के एक्सपेंसेस को भी कवर करती हैं। तो देखिए ये दोनों ही ऑप्शंस बिल्कुल सही हैं, तो इसका राइट आंसर आएगा option C, that is both are correct. तो चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ें।
As part of out patient cover which are the items that could not be covered. अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर हम एक आउट पेशेंट कवर की बात करें तो कौन सी ऐसी आइटम है जो कि इस कवर में नहीं आएगी। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं। Dental treatment, optical services, health checkups and surgery. देखिए अगर हम आउट पेशेंट कवर की बात करें तो डेंटल ट्रीटमेंट है या ऑप्टिकल सर्विसेज है या फिर जनरल हेल्थ चेकअप है, तो ये सारे तीनों ही आउट पेशेंट, अ, कवर में आ जाते हैं। पर सर्जरी एक ऐसी आइटम है जो आउट पेशेंट में नहीं आएगी, क्योंकि सर्जरी करवाने के लिए हमें हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ता है, उसमें ज़्यादा टाइम, अ, हमें हॉस्पिटल में रहना पड़ता है, 24 घंटे से ज़्यादा समय के लिए रहना पड़ता है, तो ये आउट पेशेंट कवर में इंक्लूड नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ें। Day care centre in health insurance plan would mean. आपको बताना है कि एक हेल्थ इंश्योरेंस प्लान में डे केयर सेंटर का क्या मतलब होता है। ऑप्शंस हैं patients are admitted during day time only, इसका मतलब है कि पेशेंट को सिर्फ दिन के वक्त ही एडमिट किया जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है there is no provision for round the clock treatment, कि ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है कि सारा समय ट्रीटमेंट किया जा सके। ऑप्शन सी कह रही है centre where procedures requiring less than 24 hours hospitalisations are done. तो इस ऑप्शन में बताया गया है कि डे केयर सेंटर एक ऐसे सेंटर को कहा जाता है जहां पर ऐसा प्रोसीजर दिया जाता है कि कोई भी व्यक्ति जिसको 24 घंटे से कम समय की हॉस्पिटलाइजेशन चाहिए, वो ऐसे सेंटर्स जो हैं उनको डे केयर सेंटर कहा जाता है। तो इस, अ, क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आएगा ऑप्शन सी। तो चलिए अगला क्वेश्चन है which among the following is not a day care product. आपको बताना है कि जो नीचे दी गई ऑप्शंस हैं इनमें कौन सी ऐसी ऑप्शन है जो डे केयर प्रोडक्ट में नहीं कवर होगी। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं। बाईपास सर्जरी, कैटरेक्ट, लिथोट्रिप्सी और पाइल्स। तो देखिए इनमें जो बी, सी और डी ऑप्शंस हैं ये तीनों ही डे केयर प्रोसीजर में आ जाती हैं, पर बाईपास सर्जरी जो है ये एक लंबा चलने वाला ट्रीटमेंट रहता है, तो ये डे केयर प्रोसीजर में नहीं आएगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है टीपीए स्टैंड्स फॉर। आपको टीपीए की फुल फॉर्म बतानी है। तो TPA means third party administrator. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है TPA is licensed by the dash. आपको बताना है कि टीपीए को लाइसेंस किसके द्वारा दिया जाता है। तो देखिए टीपीए को लाइसेंस दिया जाता है आईआरडीएआई के द्वारा, insurance regulatory development authority of India के द्वारा। तो इसका राइट आंसर है option D.
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है who is a health care provider. आपको बताना है कि हेल्थ केयर प्रोवाइडर कौन होगा। तो देखिए हेल्थ केयर प्रोवाइडर होगा हॉस्पिटल, जहाँ पर हेल्थ सर्विसेज मिलेंगी। तो इसका भी राइट आंसर है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है which is a network hospital. आपको बताना है कि एक नेटवर्क हॉस्पिटल का क्या मतलब होता है, क्या है वो। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं। Hospital enlisted by insurer to provide medical services. तो ये ऑप्शन कह रही है कि हॉस्पिटल्स की ऐसी लिस्ट जो कि इंश्योरर के द्वारा दी गई है जो मेडिकल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है hospital enlisted by TPA to provide medical services. इसमें लिस्ट दी गई है टीपीए के द्वारा हॉस्पिटल्स की जो कि मेडिकल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो ये दोनों ही ऑप्शन सही हैं। तो इसका जो राइट आंसर आएगा वो होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you understand by term portability in so far as it relates to health insurance. इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि हेल्थ इंश्योरेंस में एक टर्म यूज़ होती है जिसको पोर्टेबिलिटी कहा जाता है, तो उससे आप क्या समझते हैं। चलिए ऑप्शंस देखते हैं। Right given to an individual to move from one to another policy of same company. तो पोर्टेबिलिटी का मतलब इस ऑप्शन में बताया गया है कि किसी व्यक्ति को ये राइट दिया जाता है कि वो सेम ही कंपनी की एक पॉलिसी से दूसरी पॉलिसी में शिफ्ट हो जाए या चेंज करवा ले अपनी पॉलिसी। सेकंड ऑप्शन कह रही है right to transfer the policy from one insurer to another insurer और from one to another plan. Second option कहता है कि, अ, इंडिविजुअल को ये राइट दिया जाता है कि वो एक पॉलिसी से दूसरी पॉलिसी में शिफ्ट करवा ले, ट्रांसफ़र करवा ले, एक इंश्योरर से दूसरे इंश्योरर में ट्रांसफ़र करवा सकता है या फिर एक से दूसरे प्लान में अपना प्लान चेंज करवा सकता है। तो देखिए ये ए और बी दोनों ही ऑप्शंस बिल्कुल सही हैं। ये दोनों जो ऑप्शंस हैं ये पोर्टेबिलिटी से ही रिलेट कर रही हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी आएगा, that is both are correct. तो चलिए अगला जो क्वेश्चन है इसमें हमसे पूछा गया है इलनेस और injury for which treatment was required during pre determined time is called dash. आपको बताना है कि उस इलनेस या फिर इंजरी को क्या कहा जाता है जिसके लिए ट्रीटमेंट करवाना है और प्री डिटरमाइंड टाइम चाहिए है। तो ऐसी इंजरी को या इलनेस को कहा जाता है प्री एग्जिस्टिंग इलनेस। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which manner pre existing illness could be covered. आपको बताना है कि जो प्री एग्जिस्टिंग इलनेस है, यानी कि किसी व्यक्ति को पहले ही कोई बीमारी है तो वो किस प्रकार कवर होती है। तो देखिए, अगर किसी व्यक्ति को कोई पहले ही बीमारी है और वो हेल्थ इंश्योरेंस ले रहा है तो उस प्री एग्जिस्टिंग इलनेस को कुछ वेटिंग पीरियड के बाद कवर मिल जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी है, that is after a waiting period. तो चलिए अगला क्वेश्चन है, health plus life combo products would mean combination of dash. आपको बताना है कि अगर हम health plus life combo products की बात करें तो ऐसे कॉम्बिनेशन को क्या कहा जाता है, किस प्रकार का कॉम्बिनेशन ये होगा। ऑप्शंस देखते हैं, health insurance from a non life company plus life cover from a life insurance company. तो पहली ऑप्शन का मतलब है कि हेल्थ इंश्योरेंस तो हमने एक नॉन लाइफ कंपनी से यानी कि एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी से ले ली और लाइफ कवर जो है वो हमने एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी से ले लिया। ऑप्शन बी कहती है health insurance from a stand alone health company. Health insurance तो हमने एक स्टैंड अलोन हेल्थ कंपनी से ले लिया और लाइफ कवर हमने एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी से ले लिया। तो देखिए ये दोनों ही ऑप्शंस ए और बी सही हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी आएगा, मींस बोथ आर करेक्ट. अगला क्वेश्चन है, which one of the following statement is correct. आपको बताना है कि कौन सी ऐसी स्टेटमेंट है जो कि करेक्ट है, सही है। तो चलिए स्टेटमेंट्स देखते हैं। Health cover policies cover all illnesses without any exclusion whatsoever. इस ऑप्शन में कहा गया है कि हेल्थ इंश्योरेंस की जो पॉलिसीज़ हैं वो ऑलमोस्ट सभी बीमारियों को कवर करती हैं बगैर किसी को छोड़े हुए। और ऑप्शन बी कह रही है there could be few exclusions like AIDS. तो ऑप्शन बी का मतलब है कि कुछ बीमारियों को छोड़ दिया जाता है जैसा कि एड्स। और ऑप्शन सी कह रही है बोथ आर करेक्ट, डी कह रही है कि none of above are correct. तो देखिए इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन का वो है ऑप्शन बी, क्योंकि हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसीज़ में कुछ जो असाध्य बीमारियां हैं उनको एक्सक्लूड कर दिया जाता है जिनमें एड्स एक ऐसी ही बीमारी है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी आएगा। Next question is typical health insurance policies may exclude from cover routine expenses related to. अब इस क्वेश्चन में कहा गया है कि जो एक जो टिपिकल हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसीज़ रहती हैं उनमें कौन से ऐसे खर्चे हैं जिनको कि निकाल दिया जाता है, या कौन से ऐसी बीमारियां हैं हम कह सकते हैं, या कौन सी ऐसी नीचे दी गई ऑप्शंस हैं आपको बताना है जिनको निकाल दिया जाता है, जिनको कवर नहीं मिलता है।
तो ऑप्शंस हैं plastic surgery, dental treatment, aesthetic treatment, all of above. तो देखिए, चाहे प्लास्टिक सर्जरी है, डेंटल ट्रीटमेंट है या फिर एस्थेटिक ट्रीटमेंट जिसका मतलब होता है ब्यूटी से रिलेटेड जो ट्रीटमेंट है, ये सभी टिपिकल हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में इनको एक्सक्लूड कर दिया जाता है। तो इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है exclusions in health insurance policy means. आपको बताना है कि एक हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में एक्सक्लूजन, जिसको हम हिंदी में अपवाद कहते हैं, वो क्या होता है। तो एक्सक्लूजन का मतलब है ऐसी बीमारियाँ जिनको कवर नहीं मिलेगा, यानी कि ऐसी डिजीजेस जिनको कवर नहीं मिलेगा। तो चलिए ढूंढिए कौन सी ऑप्शन राइट है। बिल्कुल सही, यह है ऑप्शन बी। इसमें दिया गया है डिजीजेस स्पेसिफिकली नॉट कवर्ड। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी आएगा। अब अगला क्वेश्चन है, if a person doesn't prefer any claim in an health insurance. तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि अगर कोई व्यक्ति हेल्थ इंश्योरेंस में क्लेम नहीं लेता है, यानी कि अगर वो बीमार नहीं हो रहा है तो क्लेम नहीं लेगा, तो क्या होगा। तो देखिए, अगर किसी व्यक्ति ने क्लेम नहीं लिया है तो उसे नो क्लेम बोनस मिल जाता है उतने सालों का जितने साल उसने क्लेम नहीं लिया है। तो इसमें इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। मीन्स अगर कोई व्यक्ति क्लेम नहीं ले रहा है हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में तो उसे मिलेगा no claim bonus allowed for claim free years. तो ऑप्शन डी है राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन मीन्स। आपको डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन का मतलब बताना है। देखिए, डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन का मतलब होता है कि कोई पेशेंट है जो कि हॉस्पिटल में नहीं आ सकता है और उसको घर पर ही इलाज दिया जा रहा है, ऐसी हॉस्पिटलाइजेशन को डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, जिसमें कहा गया है treatment taken at home as the patient could not be moved to hospital. तो डी है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है for admission of domiciliary hospitalisation claim the minimum period of medical treatment should be. इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर हम डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन के क्लेम की बात करें तो मिनिमम कितने समय तक मेडिकल ट्रीटमेंट हुआ होना चाहिए। तो देखिए, ये होगा थ्री डेज। तो मतलब मिनिमम तीन दिन तक अगर ट्रीटमेंट हुआ है तो वो जो है डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन क्लेम के अंडर चला जाएगा। तो इसका राइट आंसर है option C. Next question is with regard to domiciliary hospitalisation which is incorrect. आपको बताना है कि अगर हम डोमिसाइलरी हॉस्पिटलाइजेशन की बात करते हैं तो इनमें से कौन सी बात जो है वो करेक्ट नहीं है, गलत है।
तो ऑप्शंस देखते हैं। Limit for the same is fixed as percentage of total sum assured. इस ऑप्शन में कहा गया है कि टोटल सम अश्योर्ड की परसेंटेज फिक्स है तो लिमिट जो है वो सेम रहेगी। और बी ऑप्शन कह रही है all chronic diseases are covered without any exclusion. अब इस ऑप्शन में कहा गया है कि सभी लंबी बीमारियाँ, गंभीर बीमारियाँ कवर रहती हैं विदाउट एनी एक्सक्लूजन। तो देखिए जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो है बी ऑप्शन, तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी आएगा। Next question is what is the special feature for a family floater policy. आपको एक फैमिली फ्लोटर पॉलिसी में जो स्पेशल फीचर रहता है उसके बारे में बताना है कि वो क्या होता है। तो देखिए पहली ऑप्शन है total sum assured floats amongst the family members. इस ऑप्शन का मतलब है कि अगर हम, अ, टोटल सम अश्योर्ड की बात करें तो इसमें सारे के सारे फैमिली मेंबर कवर हो जाते हैं। ऑप्शन बी कह रही है husband, wife, children, parents and parents in laws are covered. तो ये भी बिल्कुल सही बात है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी आएगा क्योंकि ए और बी दोनों ही ऑप्शंस बिल्कुल सही दी गई हैं फैमिली फ्लोटर पॉलिसी में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है in respect of family floater health policy which of the following statement is correct. इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर हम फैमिली फ्लोटर हेल्थ पॉलिसी की बात करते हैं तो नीचे दी गई स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट सही है, करेक्ट है। तो पहली स्टेटमेंट है total premium payable is less than total premium payable under non floater policies. इसका मतलब है कि अगर आप फ्लोटर हेल्थ पॉलिसी लेते हैं तो उसमें जो टोटल प्रीमियम भरना पड़ेगा वो कम भरना पड़ेगा एज कंपेयर अगर आप एक नॉन फ्लोटर पॉलिसी लेते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है total premium payable is more than total premium payable under non floater policies. इसका मतलब है कि अगर हम फ्लोटर पॉलिसी लें तो उसमें टोटल प्रीमियम ज़्यादा भरना पड़ेगा एज कंपेयर अगर हम एक नॉन फ्लोटर पॉलिसी लें। तो देखिए जो सही ऑप्शन है वो है option A. Next question is it would be advantageous to go for a family floater rather than non floater for the reason that. अब आपको बताना है कि अगर आप एक फैमिली फ्लोटर पॉलिसी लेते हैं तो वो ज़्यादा फ़ायदेमंद है बजाय कि आप एक नॉन फ्लोटर पॉलिसी लें, और उसका रीज़न आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं। Higher cover which would help any family member in case of high cost treatment.
अगर किसी भी फैमिली मेम्बर को कोई प्रॉब्लम हो जाती है हेल्थ से रिलेटेड तो हायर कवर होगा तो हाई कॉस्ट ट्रीटमेंट जो है वो ईजिली करवाया जा सकता है। सेकेंड ऑप्शन कह रही है premiums are considerably lower than where cover is taken for individual member. इस ऑप्शन का मतलब है कि अगर हम फैमिली फ्लोटर पॉलिसी लेते हैं तो प्रीमियम बहुत कम होगा अगर हम इंडिविजुअल्स प्लान लें। तो देखिए ये दोनों ही ऑप्शंस बिल्कुल सही हैं। एक फैमिली फ्लोटर पॉलिसी की अगर हम बात करते हैं वो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहती है अगर हम फैमिली फ्लोटर प्लान लें बजाय कि नॉन फैमिली। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, the sum assured under health insurance policy would primarily depend on dash. आपको बताना है कि हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में जो बीमा धन है वो किस चीज़ पर निर्भर करता है। तो देखिए वो मेनली निर्भर करता है एज पर। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए आएगा। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Health insurance policy premium qualify for tax relief under income tax act. तो आपको बताना है कि अगर हम हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में जो हम प्रीमियम भरते हैं तो उसमें इनकम टैक्स एक्ट के का जो हमें रिलीफ मिलता है उसका आपको सेक्शन बताना है। तो उसका जो राइट आंसर है वो है सेक्शन एटी डी। इसका क्वेश्चन का मतलब है कि जब हम हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदते हैं और जो उसका प्रीमियम भरते हैं तो उससे जो हमें इनकम टैक्स में रिबेट मिलती है वो इनकम टैक्स एक्ट एटी डी के अंडर मिलती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B. Now the next question is the definition for hospital doesn't envisage which of the following. तो इस क्वेश्चन में हॉस्पिटल की डेफिनेशन पूछी गई है और कहा गया है कि जो नीचे दी गई ऑप्शंस हैं आपको बताना है कि कौन सी ऐसी ऑप्शन है जो कि हॉस्पिटल की डेफिनेशन के हिसाब से सूटेबल नहीं है। तो चलिए पहली ऑप्शन है five inpatient beds in the town with the population greater than ten lakh and the ten beds in other places. तो देखिए इस ऑप्शन में कहा गया है कि एक टाउन की जो पॉपुलेशन है वो दस लाख से ज़्यादा है और वहाँ पर जो हॉस्पिटल है वो पाँच बेड्स वाला है या फिर दस बेड्स वाला है, इस तरह से बताया गया है। नेक्स्ट है qualified medical practitioner round the clock, हर समय एक क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर मिल जाता है, फुली इक्विप्ड ऑपरेशन थिएटर है। और डी ऑप्शन कह रही है daily records of patients is to be maintained, कि जो पेशेंट्स हैं उनके डेली रिकॉर्ड्स मेंटेन किए जाते हैं। तो देखिए जो बी, सी और डी ये तो तीनों बातें एक हॉस्पिटल से रिलेट करती हैं, अच्छी डेफिनेशन को रिप्रेजेंट कर रही हैं, पर जो ऑप्शन ए है ये एक हॉस्पिटल और जो कंडीशन दी गई है उसके हिसाब से बिल्कुल भी मैच नहीं कर रही है।
तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आएगा option A. Next question is cashless facility means. आपको कैशलेस फैसिलिटी का मतलब बताना है। ये वर्ड कॉमनली जब हम हेल्थ इंश्योरेंस की बात करते हैं वहाँ यूज़ होता है। तो चलिए ऑप्शंस पढ़ते हैं। Insured need not to carry cash on hand and he can settle medical bills through debit card. अब इस ऑप्शन में कहा गया है कि इंश्योर्ड को कैश अपने साथ ले जाने की ज़रूरत नहीं है, वो जो मेडिकल बिल्स होंगे वो डेबिट कार्ड के थ्रू सेटल कर लेगा। नेक्स्ट ऑप्शन है insured has to pay bills and take reimbursement later. Insured को बिल पे करना पड़ेगा और रिम्बर्समेंट उसको बाद में मिल जाएगी। और सी ऑप्शन कह रही है hospital would directly get the bills settled by insurer. तो देखिए बिल्कुल सही ऑप्शन है सी कि हॉस्पिटल से जो बिल्स हैं वो इंश्योरर के द्वारा डायरेक्टली सेटल कर लिए जाते हैं और इंश्योर्ड से कोई भी पैसा नहीं लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी। तो चलिए next question is smart identity card for presenting it to network hospital in health insurance would be issued by. तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि नेटवर्क हॉस्पिटल में जो हेल्थ इंश्योरेंस के लिए स्मार्ट कार्ड दे दिया जाता है वो किसके द्वारा इशू किया जाता है। ऑप्शंस हैं इंश्योरर, टीपीए और थर्ड ऑप्शन कह रही है ईदर ए और बी। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी आएगा कि जो आपको, अ, स्मार्ट आइडेंटिटी कार्ड मिलता है वो या तो इशू किया जाता है इंश्योरर के द्वारा या फिर टीपीए के द्वारा। So the right answer is option C. Now next question is in case of hospitalisation in network hospital admission would be on the basis of dash. तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर हम नेटवर्क हॉस्पिटल में हॉस्पिटलाइजेशन की बात करें, एडमिशन लेने की बात करें, तो वो किस बेस पर होगा। तो ऑप्शंस हैं स्मार्ट कार्ड बेस पर, नेक्स्ट है प्री ऑथराइजेशन फ्रॉम इंश्योरर और टीपीए, और नेक्स्ट ऑप्शन कह रही है ईदर ए और बी। तो देखिए ये ऑप्शन ए और बी दोनों ही सही हैं। तो जो एडमिशन लिया जाएगा हॉस्पिटल में वो या तो स्मार्ट कार्ड के बेसिस पर लिया जा सकता है या फिर टीपीए या फिर इंश्योरर ने जो ऑथराइजेशन दी है उसके द्वारा लिया जा सकता है। तो इसलिए इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है if the insured gets admitted in a non network hospital. अगर जो इंश्योर्ड है वो एक नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में एडमिट हो जाता है तो क्या होगा। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं। He could still avail cashless facilities, उसे कैशलेस फैसिलिटी मिलेगी।
नेक्स्ट ऑप्शन है he would settle hospital bills and would get reimbursed by insurer. देखिए बिल्कुल सही ऑप्शन है बी कि वो पहले तो हॉस्पिटल के बिल उसको सेटल करने पड़ेंगे और बाद में इंश्योरर के द्वारा उसको रिम्बर्समेंट मिल जाएगी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी आएगा। Next question is in which event availing cashless facility may not require a pre authorization from the insurer और टीपीए। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपको कैशलेस फैसिलिटी में ऐसे इवेंट के बारे में बताना पड़ेगा जहां पर टीपीए या फिर इंश्योरर से प्री ऑथराइजेशन की आवश्यकता नहीं है। तो ऑप्शंस देखते हैं। If the hospitalisation is to a non network hospital, अगर हॉस्पिटलाइजेशन एक नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में हुई है। सेकंड ऑप्शन कह रही है इमरजेंसी हॉस्पिटलाइजेशन करवा दी गई है, और सी कह रही है दोनों ही बातें सही हैं। तो देखिए इसमें दोनों ही बातें सही हैं, तो इसका जो राइट आंसर आएगा वो ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है who prescribes the format of a pre authorization letter and standard claim forms. आपको बताना है कि किसके द्वारा प्री ऑथराइजेशन लेटर और स्टैंडर्ड क्लेम फॉर्म का फॉर्मेट सेट किया जाता है या प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो देखिए ये प्रिस्क्राइब किया जाता है IRDAI के द्वारा, तो इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है how much free look period allowed from the date of receipt of health insurance policy document. आपको बताना है कि हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी डॉक्यूमेंट मिल जाने के बाद कितने समय का फ्री लुक पीरियड रहता है। तो देखिए फ्री लुक पीरियड होता है हमेशा पंद्रह दिनों का, तो इसका राइट आंसर आएगा option B. Now next question is the grace period for the renewal beyond the expiry date of health insurance policy is dash. आपको बताना है हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में ग्रेस पीरियड कितने दिन का रहता है, तो ये आएगा thirty days. Right answer is option C. Last question is as per IRDAI regulations on health insurance, आपको बताना है कि IRDAI की जो रेगुलेशंस हैं हेल्थ इंश्योरेंस के लिए वो क्या कहती हैं। तो ऑप्शंस हैं life time cover not mandate, कि लाइफ टाइम के लिए कवर जो है उसकी आवश्यकता नहीं है। और ऑप्शन बी कह रही है life time cover is mandatory, कि लाइफ टाइम कवर जो है वो मैंडेटरी है, आवश्यक है। तो देखिए IRDAI रेगुलेशंस के हिसाब से हेल्थ इंश्योरेंस कवर जो आप लेते हैं तो उसका लाइफ टाइम कवर जो है वो ज़रूरी है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी।